आज सावन का पहला सोंबार है इस पवित्र दिवस पर एक महत्वपूर्ण सत्र का प्रारंब हो रहा है आज सावन के इस पहले सोंबार को मैं देश वासियों को बहुत बहुत सुपकामनाई देता हूँ आज संसत का मंसुन सत्र का भी आरंब हो रहा है देश बहुत बारिकी से देश रहा है कि संसत का यह सत्र सकारात्मक हो सुजनात्मक हो और देश वासियों के सपनों को सिट्थ करने के लिए एक मजबूत नीव रखने वाला हो साथियों भारत के लोगतंत्र की जो गवरव यात्रा है उसमें ये एक महत्मपूर्ण पड़ाव के रुप में मैं देख रहा हूँ व्यक्तिगत रुप से मुझे भी हमारे सभी साथियों को भी ये अत्यांत्र गर्व का विशह है कि करिब साथ साल के बाद कोई सरकार तीसरी बार वापस आएं और तीसरी पारी का पहला बजेट रखने का सवभाग्य प्राप्त हो ये भारत के लोक्तंत्र की गवरव यात्रा की अत्यंत गर्वमा पुर्ण घटना के रुप में देश इसे देख रहा है ये बजेट सत्रह है मैं देश वास्यों को जो गारंटी देता रहा हूँ क्रमा शहरुप से उन गारंटी ओं को जमीन पर उतारना इस लक्ष को लेकर के हम आगे बढ़ रहे हैं ये बजेट अमरित काल का एक महत्वपूंग बजेट है हमें पांच साल का जो आउसर मिला है आज का बजेट हमारे उन पांच साल के काईरे की दिशा भी ताय करेगा और ये बजेट 2047 जब आज आदी के 100 साल होंगे तब बिख्षिज भारत का जो हमारा सपना है उस सपने को पूरा करने की मजबूत नीव वाला बजेट लेकर के हम कल देश के सामने आएंगे हर देश वासी के लिए एक गर्व की बात है कि भारत बड़ी एकोनमी वाले देशों में सबसे तेज गती से आगे बढ़ने वाला देश है गत तीन वर्षों में लगातार आठ प्रतिशद ग्रोथ के साथ 8% ग्रोथ के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं हम ग्रोथ कर रहे हैं आज भारत में पॉजिटिव आउटलूक इन्वेस्टमेंट और पर्फॉर्फॉर्मंस एक प्रकार से आपर्शुनिटीजी की पीट पर है ये अपने आप में भारत की विकास यात्रा का एक एहम पड़ाव है साथियों मैं देश के सभी सांसदों से किसी भी दल के क्यों न हो मैं आज आगरह पुरव कहना चाहता हूँ कि हम गत जनवरी से ले करके हम लोगों के पास जितना सामर्थ था उर्थ सामर्थ से को ले करके जितनी लड़ाई लड़नी थी लड़नी जनता को जो बात बतानी थी बता दी किसी ने राह दिखाने का प्रहास किया किसी ने गुरुमरा करने का प्रहास किया लेकिन अब वो दोर समाप्त हुआ देश वाचियों न अपना निर्णे दे दिया अब चुने हुए सभी सांसदों का कर्तत्य है सभी राजनितिक दालों की विशेज जिम्मेवारी है कि हमने दल के लिए जितनी लड़ाई लड़नी थी लड़नी अब आने वाले पाँच वर्ष के लिए हमें देश के लिए लड़ना है देश के लिए जूजना है एक और नेक बन करके जूजना है मैं सभी राजनितिक दलों से भी कहूंगा कि आईए हम आने वाले चार साड़े चार साल दल से उपर उट करके सिर्फ और सिर्फ देश को समर्पित हो करके संसत के इस गरिमापूर्ण मंज का हम उप्योग करें जनवरी ट्विंटी नाइन जब चुनाव का वर्ष होगा आप उसके बाद जाईए मादान में सदन के अभी उप्योग करना है कर लीजिए वो छे महिने जो खेल खेलने खेल लीजिए लेकिन तब तक सिर्फ और सिर्फ देश देश के गरीब देश के किसान देश के युवा देश की महिनाए उनके सामर्थ के लिए उनको एमपावर करने के लिए जन भागिदारी का इजन अंदोलन खड़ा कर करके 2047 के सपने को पूरा करने के लिए हम पूरी ताकट लगाए मुझे आज बहुत दुख के साथ कहना है कि 2014 के बाद कोई सांसद पांच साल के लिए आए कुछ सांसद को को दस साल के लिए मौका मिला लेकिन बहुत से सांसद ऐसे थे जिनको अपने खेत्र की बात करने का आउसर नहीं मिला अपने विचारों से सांसद को समर्द्य करने का आउसर नहीं मिला क्योंकि कुछ दलों की नकारात्मक राजनीती ने देश के संसद के महत्वपुर्ण समय को एक प्रकार से अपनी राजनीती विफलताओं को ढागने के लिए दुर्प्योग किया है मैं सभी दलों से आगरेपुर्व कहता हूँ कि कम से कम जो पहली बार सदन में आए है ऐसे बहुत बई संख्या में हमारे मानने सांसद है और सभी दल में है उनको आउसर दीजिए चर्चा में उनके विचारों को प्रगण करने का मोका दीजिए जादा से जादा लोगों को आगरे आने का अउसर दीजिए और आपने देखा होगा कि पार्लामेंट के नए संसद गठन होने के बाद जो पहला सत्र था एच सो चालीस करोड देशवासियों ने बहुमत के साथ जिस सरकार को सेवा करने का हुकम किया है देशवासियों ने उसकी आवाज को कुचलने का अलोगत्रिक प्रयास हुआ जाई गंटे तक देश के प्रधान मंत्री का गला गोंटने का उनकी आवाज को रोकने का उनकी आवाज को दबाने का लोगत्रिक प्रमपराओं में कोई स्थान नहीं हो सकता है और इसका कोई पस्याताब तक नहीं है दिल में दर्द तक नहीं है मैं आज आदिरपुर्वत कहना चाहता हूँ देश वासियों ने हमें यहाँ देश के लिए भेजा है बल के लिए नहीं बेजा है ये सदन बल के लिए नहीं ये सदन देश के लिए है ये सदन साँसदों तक इस सीमा तक नहीं है एक सो चालीस करोड देश वासियों की एक विराज सीमा तक करके ये लिए है मैं अभी इस बात करता हूँ कि हमारे सभी मान्य साउसत पूरी तैयारी के साथ चर्चा को समुर्द करेंगे कितने ही बिरुद्व विचार होंगे बिरुद्व विचार बुरे नहीं होते है नकारात्पक विचार बुरे होते है जान सोचने की सिमाई समाप्त हो जाती है देश को नकारत्पक्ता की जरूत नहीं है देश को एक विचार धारा प्रगति की विचार धारा, विकास की विचार धारा देश को नई उचाईयो पर ले जाने वाली विचार धारा से हमें आगे बढ़ाना होगा मैं पूरा यह आशा करता हूँ कि हम लोगतंत्र के इस मंदिर का भारत के इस सामानिय मानवी के आशा आकांग शाहों को पूर्णा करने के लिए शकाराथ प्रगृप से उप्योग करेंगे बहुत बहुत धन्वाद साथियों